Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel. आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। स्टूडेंट, आप सभी को एक न्यूज आप सभी ने जरूर उसको सुन लिया होगा और उसके बारे में हम बात करेंगे। आप सभी को पता है 18 जून को आपका यूजीसी का नेट का एग्जाम हुआ, जो कि इस बार ऑफलाइन मोड में लिया गया था। एंड नेक्स्ट डे हमें पता लगता है कि वो उस एग्जाम को कैंसिल किया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपको दिखाऊंगा। UGC NET EXAM Cancel, इसको कैंसिल कर दिया गया है। यहाँ पे लगभग 10 लाख के करीब बच्चे इसमें अपीयर करते हैं, जो मेरा आइडिया है उसके अकॉर्डिंग। अब देखिए, बात ये करेंगे, ये जो एग्जाम आप, आप सभी को पता होगा twenty fifth, twenty six and twenty seventh June को CSIR NET का एग्जाम है। ये ऑनलाइन मोड में ही होगा और इसके आपका एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं हुए हैं, बट आपको सिटी पता लग गई है कि आपके किस सिटी में एग्जाम होने जा रहा है। तो बात करेंगे क्या एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है। दूसरी बात, अगर एग्जाम होता है एक स्टूडेंट को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और मैं मेरा भाई पिछला, पिछला भी आपको थोड़ा सा बताऊंगा, पिछले एग्जाम के बारे में क्या मेरा फीडबैक है, क्या ओवरव्यू है, क्या क्या चीजें होती हैं, क्या क्या चीजें ध्यान रखेंगे। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। और सबसे इंपॉर्टेंट ये भी रहेगा कि आपके कमेंट्स मेरे लिए बड़े यूजफुल रहेंगे। आपसे खुद मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, आप उनका रिप्लाई कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, सब कुछ सामने आपके आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मेन बात ये करेंगे कि UGC NET का एग्जाम कैंसिल क्यों हुआ है, इसका इंपैक्ट CSIR NET के स्टूडेंट्स पे क्या पड़ेगा। दूसरी बात, जब हम एक जब एक एस्पिरेंट, जब एक स्टूडेंट एग्जाम देने जाए तो वो किन किन बातों का ध्यान रखे ताकि पेपर लीक ना हो। अगर पेपर लीक हो तो पता भी लग जाए कि क्या आप कर सकते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। आप सभी को मैं बता देना चाहता हूं, अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट इन सारे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, IIT JAM, CUET PG, CSIR NET, assistant professor, state eligibility test, GATE का एग्जाम या फिर कोई भी पीजीटी का एग्जाम, हमारी ऐप है PadhRe Chemistry, यहाँ पे शानदार कोर्स अवेलेबल है। सभी लेक्चर, सभी कोर्सेज में डेमो लेक्चर्स अवेलेबल है। पहले आप डेमो लेक्चर्स चेक कीजिए, कंटेंट अच्छा लगे तो आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। स्टूडेंट, सबसे पहले हम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, पहली बात तो ये जाग गए हैं भाई, बहुत अच्छी बात है। देखिए अब है ना, बिल्कुल मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हूं, मुद्दों पे आ रहा हूं मैं। यूनिवर्सिटी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जाग गई है और इसके पीछे जागने का पीछे एक ही रीजन है, नीट एग्जाम। देखिए ठीक है, मैं मतलब मेरा पर्सनल ऐसा मानना है कि लगभग हर साल पेपर लीक होते थे, लगभग हर साल, हर साल पेपर लीक होते थे। कोई कभी छोटे लेवल पे होते थे, कभी बड़े लेवल पे भी होते थे, है ना। तो यहाँ पे देखिए ये कह रहे हैं, पहले तो इन्हीं की सुन लेते हैं। ये कह रहे हैं कि हमने भाई पेपर, आपका एक मिनट रुकिएगा, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूं। ये कह रहे हैं कैंसलेशन, है ना, of UGC NET June 2024 का एग्जामिनेशन। बताया गया कि 18 जून को ये पेपर था और ये बताया गया, देखिए नेशनल, देखिए ये कहा गया है received certain inputs from national cyber crime threat analytics unit of Indian cyber crime coordination centre under the ministry of home affairs. पहली बात तो आज से पहले ये डिपार्टमेंट कहां था? आप सभी आप सभी स्टूडेंट्स ने क्या नाम सुना है इस डिपार्टमेंट का? आज से पहले ये डिपार्टमेंट कहां था? आज से पहले इस डिपार्टमेंट ने कितने एग्जाम्स ऐसे हैं जिनके इनपुट्स दिए कि वो लीक हुए हैं या नहीं हुए हैं? अब क्यों जागा ये डिपार्टमेंट? अब क्यों जागी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन? सब सबके पीछे देखिए भाई, हम सभी मतलब टीचर्स को, है ना, एंड स्टूडेंट्स को, एस्पिरेंट्स को, नीट वाले बच्चों का बड़ा ध्यान देना चाहिए, है ना। इन्होंने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट में इतनी ज्यादा पिटीशन डाली है कि बहुत ज्यादा अनियमितताएं देखी गई हैं इस एग्जाम में, और हुआ भी है भाई, आप सभी को पता होगा अगर आप फॉलो फॉलो अप कर रहे हैं, 67 या 60 मतलब 70 के करीब ऐसे बच्चे हैं जिनके 70 मतलब 720 में से 720 नंबर आए हैं। अब देख लीजिए भाई, ये हाल हो चुका है, ठीक है। अगर चलो अब हम हमारे एग्जाम के बारे में बात करते हैं, है ना। पिछली बार का जो पेपर हुआ दिसंबर 2023 का, जितने भी टीचर्स थे जितने भी टीचर्स थे उन्होंने कट ऑफ का जो एनालिसिस किया उससे 10 मार्क्स कट ऑफ ज्यादा गई। देखिए आप सभी बच्चों को पता होगा 106 पे जेआरएफ हो जाता है जनरल कैटेगरी के लिए, पिछली बार 106 पे नेट हो रहा था, समझ रहे हैं आप, 10 मार्क्स की कट ऑफ का इंक्रीज होना, और ईयर में अगर आप देखें ट्रेंड के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा, तो भाई पक्का नो डाउट। देखिए अब बात यह आती है जी, मैंने एक वीडियो और बनाया था कि क्या CSIR NET को भी ऑफलाइन मोड पे कर देना चाहिए। दोनों के अपने कुछ बेनिफिट्स हैं दोनों एग्जाम के, है ना। ऑफलाइन मोड के देखिए, ऑफलाइन में जो है बहुत सारे टीचर्स इन्वॉल्व होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं, है ना, एंड भाई वहां पे सुपरिटेंडेंट भी आते हैं बाहर से, मतलब एनटीए की तरफ से भी सुपरिटेंडेंट आते हैं, काफी पर्सन्स वहां पे इन्वॉल्व रहते हैं। वहां पे पेपर लीकेज, देखो किसी बच्चे को लग सकता है कि ऑनलाइन में इजी लीक हो जाएंगे, ऑफलाइन में इजी लीक नहीं होंगे। किसी बच्चे को लगेगा जी ऑफलाइन बड़े इजीली लीक हो जाएंगे, लेकिन इंडिया में सभी लीक हो रहे हैं भाई, सभी पेपर लीक हो रहे हैं, है ना। हर साल आपको, हर बार कभी ना कभी आपको सुनने को मिल जाता होगा। तो बात ये करते हैं भाई, अब CSIR NET का देखिए पेपर कैंसिल या पोस्टपोन होने के कोई चांसेस मुझे नजर नहीं आते। पहली बात तो ये है भाई, क्या आपका पेपर 25, 26 और 27 जून को ही होगा? 25, 26 और 27 जून को होगा। ये स्टूडेंट मेरे को लगता है कि पेपर पोस्टपोन नहीं होगा, आपके एडमिट कार्ड 1 से 2 दिन के अंदर अंदर आ जाएंगे और पेपर आपका होगा, ठीक है। दूसरी बात, अब भाई क्या मतलब बच्चा क्या सोचे, क्या करे बच्चा?
अब देखो काफी बार जब ये चीजें सुनने को मिलती है ना कि एग्जाम लीक हो गया है, है ना, तो जो मेहनत करने वाला बच्चा है, जो पिछले तीन चार साल से एक नंबर से रह जाता है, कभी दो नंबर से रह जाता है और ज्यादा मेहनत करता है, उसको बड़ी प्रॉब्लम होती है। अब देखो भाई मैं ये बता रहा हूं, अब आपको एग्जाम के दौरान किन किन बातों का ध्यान रखना है सी, ताकि CSIR NET का पेपर अगर लीक हो। देखो क्या पहले पेपर लीक नहीं होते थे? होते थे भाई, बिल्कुल होते थे, पता नहीं लगता था स्टूडेंट को। पिछली बार अगर आपने मेरी एनालिसिस की वीडियो देखी हो, उसके बाद जब मैंने ऑफिशियल कट ऑफ देखी, मैं यकीन नहीं कर पा रहा था, बहुत सारे टीचर्स यकीन नहीं कर पा रहे थे, बहुत ज्यादा हाई कट ऑफ गई। तो कहीं ना कहीं रीजन है, है रीजन। और भाई आप, आप एक चीज नोटिस कीजिए, चलो है ना, मैं किसी पे ये कह नहीं रहा, आप स्टूडेंट, आपने क्या आपकी क्लास में ऐसा बच्चा नहीं देखा जो नेट की उस लेवल की तैयारी उस बच्चे की नहीं थी? उस लेवल का आपको पता होता है कि हाँ ये बच्चा कर सकता है, ये नहीं कर सकता। क्या आपको ऐसे बच्चे नहीं देखने को मिलते जिनका जेआरएफ हो गया, ऐसे ही ऐसे ही हो गया, हाँ जी हो गया, जेआरएफ हो गया, पता लगा ये तो यार कभी पढ़ता ही नहीं था, है क्लास में ये आता ही बहुत कम था, और पता लग गया कि इसका जेआरएफ हो गया। कैसे हो गया भाई जेआरएफ? इतना बड़ा एग्जाम, साइंटिस्ट बनने के लिए जो एग्जाम होता है, अगर उसमें भी ये काम चल रहा है, चलता है भाई। इस, इस, इन डिपार्टमेंट को मैं ये कहूंगा भाई आप ध्यान रखिएगा हमारे एग्जाम को लेके भी, CSIR NET के एग्जाम को लेके बहुत ज्यादा ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। हो सकता है कि उसके भी लीकेज हो। और इस बार मुझे ये लगता है, देखो इस बार मुझे ये लगता है कि पिछली बार के कंपैरिजन में या और कम, और के कंपैरिजन में फेयर एग्जाम ज्यादा होगा, पॉसिबिलिटी हाई है फेयर होने की। रीजन क्या है? पहली बात तो नीट के एग्जाम के ऊपर बड़े डाउट हो रहे हैं, बड़े क्वेश्चन उठ रहे हैं। दूसरी बात, अभी नेट का एग्जाम ही आपका कैंसिल कर दिया गया है, अब ये वाला एग्जाम हो रहा है, तो अगर ये भी, इसमें भी कोई ना कोई आपका गड़बड़ी नजर आती है, इसका मतलब फिर हमारा जो सिस्टम है वो बिल्कुल जीरो हो चुका है। एनटीए रिस्पॉन्स, एनटीए के हाथ में कुछ रहा नहीं है, वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं। तो मुझे ये लगता है क्योंकि इस बार बहुत ज्यादा प्रेशर रहेगा, है ना, बहुत ज्यादा प्रेशर है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन पे, एनटीए पे, उनके जो इन्विजिलेटर वहां पे आएंगे उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर रहेगा कि कोई भी पेपर लीक ना हो। तो इस बार पॉसिबिलिटीज ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि फेयर एग्जाम होगा, ज्यादा लीकेज इस बार होने की पॉसिबिलिटी मुझे नजर नहीं आ रही नेट एग्जाम की, CSIR NET exam की। दूसरी बात, अब मैं आपको कुछ वेज बता देता हूं भाई, जिनसे जो स्टूडेंट से फीडबैक मिलता है सुनने को कि ये ये चीजें एग्जाम्स में होती हैं, तो भाई आप भी बता सकते हैं, आप भी रिपोर्ट कर सकते हैं। देखिए आप एग्जाम में जाएंगे, हमारा सीबीटी मोड का पेपर है, सीबीटी मोड का पेपर है और आप एक एस्पिरेंट, आप एक स्टूडेंट बनके कंप्यूटर नंबर वन पे बैठे हैं, तो भाई थोड़ा सा टाइम निकाल के देखो, है ना, हम एग्जाम देंगे, ठीक है, तीन घंटे का पेपर होगा हमारा, लेकिन थोड़ा सा ध्यान हम क्या कर सकते हैं भाई, देख सकते हैं कि कोई आपको ऐसा चीज नजर आए जो थोड़ी सी एबनॉर्मल हो रही है, है ना, तो आप उसको रिपोर्ट कीजिएगा वहां पे कि मुझे, जैसे इन्विजिलेटर को बुलाइएगा, आप रिपोर्ट कीजिएगा जी मुझे ये लग रहा है, मैंने मेरा बाई चांस, वैसे मैंने देखा बाई चांस एक बच्चे का जो कंप्यूटर है वो अपने आप चल रहा है, वो बच्चा टिक ही नहीं कर रहा है, लेकिन स्क्रीन अपने आप चल रही है, क्वेश्चंस आगे पीछे अपने आप हो रहे हैं। अगर आपको कुछ ऐसा देखने को मिले तो बताइएगा इन्विजिलेटर को कि हाँ जी ऐसा ऐसा हो रहा है इसके कंप्यूटर में, ऐसा कैसे हो रहा है, उनसे पूछना है, उनको बताना है, उनको रिपोर्ट करना है कि जी ये चीज गलत हो रही है, यहाँ पे ऐसे हो रहा है। या फिर आपको लगे कि भाई जो आपके इन्विजिलेटर हैं, जो वहां पे आपके अटेंडेंट है रूम के दौरान, उसके बाद उनके अलावा कोई दो तीन पर्सन आ रहे हैं बीच में, एग्जाम के बीच में, है ना, रफ रफ सीट रफ सीट लेके आते हैं एग्जाम के बीच के दौरान, किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट्स को ही वो देते हैं, एक दो स्टूडेंट को रफ सीट देते हैं, इस चीज का भी आप पूरा ध्यान रखिएगा, है ना। ये भी एक वे है, है ना, ये भी जो रफ कॉपी दे रहे हैं उसमें हो सकता है आंसर हो सकते हैं। और जो आपको आपने देखा जब आपका पेपर हो रहा था उस दौरान जो आपके पास टीचर वहां पे अवेलेबल था, उसके अलावा थर्ड पर्सन की एंट्री क्यों हो रही है यहाँ पे, एक ही बंदा यहाँ पे रहना चाहिए, बाहर से कोई चीज क्यों आ रही है यहाँ पे, नहीं आनी चाहिए। समझ में आ रही बात? तो आपको अगर कोई भी चीज ऐसे अबनॉर्मल लगे तो आपको वहां पे इन्विजिलेटर को रिपोर्ट करना है। अगर वो भी इस चीज को डिनाई करें, आके आपने अपना पूरा एक्सपीरियंस जो है वो लिख के आ, आ, अपना एनटीए को फॉरवर्ड करना है और भी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को फॉरवर्ड करना है। जी मैं एग्जाम में गया था, मैंने ये ये चीजें देखी, ये चीजें फेयर नहीं हो रही थी। देखिए स्टूडेंट, ये फेयर एग्जाम होना, जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनटीए की है, जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की है, उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक बच्चे की है। अगर उसको कुछ भी अबनॉर्मल लग रहा है तुरंत उसको बताना है ताकि उन चीजों के ऊपर कार्रवाई हो सके। एंड भाई मैं again ministry of education, NTA, इन सभी से कह रहे हैं भाई देखो खिलवाड़ मत कीजिए बच्चों के साथ, बहुत गलत हो रहा है ये, है ना। और स्पेशली नेट, कोई भी एग्जाम क्यों ना हो, क्यों लीक हो भाई, ऐसा सिस्टम बनाइए कि लीक ना हो, एक भी एग्जाम लीक नहीं होना चाहिए, बहुत गलत है ये, ठीक है। तो और ये है भाई देखो, जो भी बच्चे इन चीजों में इन्वॉल्व होते हैं वो थोड़ा सा ध्यान रखें इस चीज का कि मान लीजिए आपका नेट एग्जाम हो गया, आपका जेआरएफ हो गया, आगे पीएचडी के लिए इंटरव्यू होगा, प्रोफेसर आपको देखते ही पहचान जाएगा ये जी ये तो ये तो जेन्युइन है नहीं, ये तो जेन्युइन बच्चा है नहीं। और भाई मैं भी आपको कहूंगा कि आप इस चीज को प्रमोट मत कीजिए। आप, आपको ऐसा लगता है कि मेरा एग्जाम क्रैक नहीं होगा, किसी को भी पैसे देने की नीड नहीं है। आप छह महीने और तैयारी कीजिए, है ना, छह महीने एक साल तैयारी कीजिए, दो साल तैयारी कीजिए, आपकी हैबिट ठीक रहेगी, तैयारी करने वाली हैबिट रहेगी। अगर आप कुछ पैसों के चक्कर में आपका एग्जाम क्लियर हो भी रहा है, उसका फायदा क्या है?
कोई फायदा नहीं है। अभी आपका नेट एग्जाम हो गया, कल को असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम होगा, क्या वो भी आप हैक कर लेंगे? क्या वो भी आप लीक करवा के अपने एग्जाम को क्रैक करेंगे? देखिए मैं सभी बच्चों से ही ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर कोई बच्चा इन्वॉल्व रहता है इन चीजों में तो वो थोड़ा सा डिफरेंट सोचे कि यार नहीं, लीक नहीं करवाना, तैयारी करके करेंगे, जो भी कुछ होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो नहीं होगा, कोई बात नहीं। तो बाकी भाई आप अपना व्यू जरूर रखें, आपको क्या लगता है क्या सही है क्या गलत है, क्या करना चाहिए ताकि एग्जाम्स फेयर हों। और मैंने बता दिया भाई, अब ध्यान रखिएगा, पक्का ध्यान रखिएगा, आपको कुछ भी लगे तुरंत रिपोर्ट करना है किसी गड़बड़ हो रही है, है ना। तो बहुत ध्यान रखिए। और आपका क्या कहना है, आपको क्या लगता है कि किस तरीके से फेयर एग्जाम हो सकते हैं, और आप इसके बारे में भी मुझे जरूर बताइएगा कि आपको कोई ऐसा बच्चा मिला हो जो पढ़ता नहीं था, उसका नेट हो गया, जेआरएफ हो गया, कितने बच्चे हैं ऐसे, है ना। और बच्चों के पास ऑफर भी आते हैं, इतने डैश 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 लाख रुपए में आपका ये एग्जाम क्रैक करवा देंगे, इस वे से क्रैक करवा देंगे। अगर आप, आपको जेन्युइन पता है कि कोई वे है कि इस तरीके से लीकिंग होती है, इस तरीके से पेपर लीक होता है, तो वो भी आप जरूर बताइए ताकि पता रहे। एनटीए को मेल कीजिए कि ऐसा ऐसा सिस्टम हो रहा है जी, है ना, इस इस तरीके से पेपर लीक हो रहे हैं जी, मेरे आंखों के सामने ये चीज हुई है, ताकि एनटीए भी अवेयर रहे कि हाँ इन इन तरीकों से आपका पेपर लीक होता है, ताकि एनटीए भी उसके ऊपर काम कर सके। तो भाई पेपर आपका होगा, मुझे लगता नहीं कि पेपर आपका पोस्टपोन होगा, और इस बार अच्छे चांस है कि एग्जाम फेयर होगा। काफी प्रेशर है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एनटीए के ऊपर। अगर ये लगातार तीसरा पेपर भी लीक होगा तो फिर बड़ी बदनामी हो जाएगी, है ना। और हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है उनको दिन रात करके इसके ऊपर काम करना चाहिए, उन्होंने इसके ऊपर मेहनत करनी चाहिए, है ना। जैसे भाई उनका नाम हो जाएगी इन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है, या जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है, इनके कार्यकाल के दौरान एक भी पेपर लीक नहीं होना चाहिए। उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी यही हो कि मेरे कार्यकाल में एक भी पेपर लीक नहीं होगा, है ना। और ऐसा पॉसिबल हो सकता है अगर आप बिल्कुल अच्छे से चीजों को रन करेंगे, आप मेहनत करेंगे, है ना, तो बिल्कुल ये चीजें पॉसिबल हो सकती हैं, ठीक है। तो यही आपको बताना था भाई, और तैयारी करते रहिए, ऐसा नहीं है लीक हो गया भाई पढ़ना छोड़ देते हैं, है ना, ऐसे पेपर नहीं, कुछ नहीं है। जो भी बच्चा है, अब देखो क्या है भाई, पिछली बार मान लो बच्चे ने सोचा था कि सौ नंबर ले लेता हूं, जे मतलब या एक सौ पांच, एक सौ छह ले लेता हूं, जेआरएफ हो जाएगा। बस क्या अब अपना टारगेट ऊंचा कर दीजिए। आप ये सोचो कि भाई ठीक है मैं तो एक सौ तीस लेके आऊंगा, है ना, कट ऑफ जाएगी एक सौ पंद्रह पे, कोई बात नहीं, मैं तो एक सौ तीस लेके आऊंगा, बस थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, है ना। और जितनी ज्यादा आप मेहनत करेंगे वो आपके काम आएगी। आगे असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम होगा, वो भी आपका क्रैक होगा, है ना। पीएचडी में जाएंगे तो प्रोफेसर को गाइड को लगेगा इस बच्चे को तो बहुत अच्छी नॉलेज है, उसका भी अलग इंपैक्ट जाएगा। तो मेहनत करते रहिए भाई, मेहनत का, हार्ड वर्क का कोई दूसरा अल्टरनेट है ही नहीं, है ना। जो भी बच्चे इस तरीके से एग्जाम क्रैक करवाते हैं वो खुद बेचारे बताते नहीं कि मेरा एग्जाम क्रैक हो गया, डरते हैं ये बात बताने से, ठीक है।
तो बहुत सारी चीजें हैं, आपका क्या व्यू है इस वीडियो के बारे में, क्या लगता है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट में पढ़ता रहूंगा। और भाई आप सभी को पता होगा हमारे चैनल पे CSIR NET के चैप्टर वाइज प्रीवियस ईयर, जिसमें मैंने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली हमारी ऑर्गेनोमेटालिक्स चल रहा है, bio inorganic and inorganic spectra हमारा रह गया, chapter wise previous year questions लगभग 18 प्लस वीडियोस में अपलोड कर चुका हूं। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखे उनको जरूर देखिएगा, काफी ज्यादा आपको हेल्प मिलेगी उन वीडियो से, आपके कंसेप्ट रिवाइज हो जाएंगे और प्रीवियस ईयर का डिटेल सॉल्यूशन है। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.